Hello students, welcome to MBBS ASIST. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं उत्तर प्रदेश स्टेट कोटा के थ्रू नीट यूजी 24 की क्या कट ऑफ रहने वाली है। जैसा कि हम सब जानते हैं कि नीट का पेपर इस बार लीक हुआ था और कोई भी ऑफिशियल इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं है, ना ही गवर्नमेंट के लिए अंदर कोई मानने के लिए तैयार है। जो कि फैसला टिका हुआ है वो सुप्रीम कोर्ट के ऊपर है और प्रोबेबली क्या है, इस बार नीट 24 का दोबारा से होना बहुत कम पॉसिबल है। ओके, बिकॉज ये अभी ट्वेंटी थर्ड जून को पंद्रह सौ तिरसठ बच्चों का पेपर करवा रहे हैं, ठीक है। अब ये पेपर हो जाएगा, बार बार एनटीए कितना पेपर करवाएगा, ये सब चीज़ें एक तरह से नेगलेक्ट कर दी जाएंगी और धीरे धीरे जो रिजल्ट आपका चार जून को आया है वही मान के चलिए आप, वही रहेगा और री नीट होने के यहाँ पे बहुत कम पॉसिबिलिटी है। तो उस सब रिजल्ट को देखते हुए आज हम उत्तर प्रदेश की एक्सपेक्टेड कट ऑफ का एनालिसिस हमने किया है, तो हम बताने वाले हैं आपको कि क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ रहेगी जिस पर बच्चे अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जनरल कैटेगरी के लिए। तो जनरल कैटेगरी में 657 मार्क्स और आपकी रैंक 23,000 है, इसके आसपास भी हो सकता है, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे। अगर इतना है आपका तो आप अपने आप को सेफ समझ सकते हैं। Okay, so this is the safe score. Okay, safe score table है आपका। तो 657 प्लस माइनस वन टू मार्क्स आप uh, कर सकते हैं। तो 23,000 रैंक तक अगर आपका है तो आप जनरल कैटेगरी में अपने आप को सेफ समझ सकते हैं यूपी के अंदर। वहीं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में आपका 656 और रैंक आपका 24,500। ओबीसी कैटेगरी के अंदर 656, रैंक आपका 24,000। एससी कैटेगरी के अंदर 525, रैंक आपका 1,75,000। एसटी कैटेगरी के लिए 337, रैंक आपका 5,20,000। ठीक है, तो ये रैंक वर्सेस मार्क्स में, क्योंकि इस बार पता है हमें कि एक एक रैंक पर एक एक हज़ार से ज़्यादा बच्चे हैं, कई कई जगह तो एक एक रैंक पर 1500 भी बच्चे हैं। ठीक है, तो रैंक ऊपर नीचे हो सकती है। मार्क्स में भी अगर आपका कुछ वेरिएशन आएगा तो एक मार्क का वेरिएशन आएगा। ठीक है, हालांकि किसी बच्चे के जैसे 657 प्लस हैं यूपी के अंदर, इन तीनों कैटेगरी में मान लेते हैं अपन 657 प्लस है तो वो सेफ है, उसको मिल जाएगा 100% कॉलेज। ठीक है, तो वो एक आध नंबर का ऊपर नीचे हो सकता है क्योंकि रैंक में इस बार बहुत बड़ा वेरिएशन है। ठीक है, तो आप हमसे जुड़ने के लिए, हमारी फ्री काउंसलिंग के लिए आप हमारे व्हाट्सएप चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इस बार का जो काउंसलिंग का प्रोसेस है बहुत ज़्यादा क्रूशियल रहने वाला है बच्चों के लिए कि एकदम से अनएक्सपेक्टेड चीज़ें इस बार होने वाली हैं। ठीक है, और अगर आपको हमसे पेड काउंसलिंग की सर्विस लेनी है, पूरी तरह आपको हमसे ही सब कुछ गाइडेंस लेना है पूरा, आप बिना किसी गलती के आप अपना काउंसलिंग करना चाहते हैं तो आप हमारे इन दो नंबरों पर कांटेक्ट कर सकते हैं, seven eight five one zero seven eight two four nine and six three double nine one four one double zero four. ये मेरा नंबर है, dr lokendera singh और डॉक्टर पंकज यादव हैं, इनसे आप बात कर सकते हैं और आपको फ्री काउंसलिंग के लिए हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं आप। ठीक है, तो उत्तर प्रदेश के अंदर ये टेबल इंपॉर्टेंट है, यहाँ से ही आपका पूरा कट ऑफ निकल के आ चुका है, ये आपका सेफ स्कोर है। ओके, MBBS ASIST को सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, ऑल द बेस्ट।